Hello everyone, once again welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं आप लोगों के लिए थ्योरी पे क्वेश्चन आंसर लेके आई हूँ, जो कि वन वर्ड क्वेश्चन आंसर है। और ये क्वेश्चन जो है प्रागैतिहासिक काल की चित्रकला चैप्टर का नाम है और इसी चैप्टर से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस है। और साथ ही क्वेश्चंस को बताने से पहले, आज का वीडियो शेयर करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात वो ज़रूर सुनिए कि ये चैप्टर मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा रखा है अपने प्रीवियस वीडियो में। अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियोस को देखिएगा तो उसमें आपको ये चैप्टर मिलेंगे, जिसमें मैंने विद डिटेलिंग के साथ हर क्वेश्चन बताए हैं। तो ये वीडियो जो मैं आप लोग के साथ आज शेयर कर रही हूँ, इसे तो आप लर्न कीजिए ही कीजिए, लेकिन इसके साथ साथ जो मैंने प्रीवियस वीडियो शेयर किया है ऑलरेडी, उसे लर्न करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि उसमें और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उसको याद कर लें। और इसके बाद आज का जो क्वेश्चंस है इसे भी आप ज़रूर याद करें। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है इस चैप्टर का वो है, भारत में प्राचीन ऐतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो आंसर हो जाएगा आपका मिर्ज़ापुर में कैमूर पर्वत श्रृंखलाओं से। Next question, question number two, Franco Kente Cantabrian क्षेत्र के अंतर्गत कौन सी गुफाएं आती है? तो आंसर हो जाएगा फ्रांस और स्पेन की प्रागैतिहासिक गुफाएं। Next question, question number three, दक्षिण के वेल्लारी के प्रागैतिहासिक शिला चित्रों का परिचय कब और किसने दिया है? तो आंसर हो जाएगा आपका 1892 ईस्वी में एफ फासेट ने। Next question, question number four, सर्वप्रथम शिला चित्रों की खोज का श्रेय किसे जाता है? तो आंसर हो जाएगा आर्चीवाल कलाइल तथा काकवन को। और साथ ही यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप मेरे वीडियोस जितने भी मैं थ्योरी पे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए शेयर की हूँ प्रीवियस वीडियो में और कर रही हूँ आने वाले वीडियो में, अगर आप सारे वीडियोस को देख के सारे क्वेश्चंस लर्न करते हैं तो आपको इधर उधर कहीं भी भागने की ज़रूरत नहीं है। आपके ये सारे क्वेश्चंस अगर आप इस वीडियो से लर्न कर रहे हैं तो आपका BFA का जो थ्योरी पार्ट है वो क्रैक हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा अगर आप सारे क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो और लर्न करते हैं तो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, सर्वाधिक धनुर्धरों के चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो आंसर है पंचमढ़ी गुफा से। Next question, question number six, उत्तर पाषाण युग के मानव का प्रधान केंद्र कौन सा था? तो आंसर हो जाएगा Vellari. Next question, question number seven, प्रागैतिहासिक कला कैसी है? तो आंसर हो जाएगा प्रतीकवादी तथा उपयोगितावादी।
Next question, question number eight, प्रागैतिहासिक कला से संबंधित चित्र किस पद्धति के बने हैं? तो आंसर हो जाएगा छेपांकन पद्धति। Next question, question number nine, सबसे प्राचीन मानव कहाँ निवास करते थे? तो आंसर हो जाएगा मद्रास के पल्लावरम नामक स्थान पर। Next question, question number ten, Harniharan गांव कहाँ स्थित है? तो आंसर हो जाएगा मिर्ज़ापुर में विजयगढ़ दुर्ग के समीप। Next question, question number eleven, बारह सिंहे का आखेट चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो आंसर हो जाएगा लिखुनिया से। Next question, question number twelve, Likhuniya किस नदी के किनारे स्थित है? तो आंसर हो जाएगा गरई नदी के किनारे। Next question, question number thirteen, भूत का रहस्यमयी चित्र, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, भूत का रहस्यमयी चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो आंसर होगा डोकवा महारानी कंडा कोट से। Next question, question number fourteen, शहद एकत्रित करते हुए चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो आंसर हो जाएगा पंचमढ़ी से। Next question, question number fifteen, Bhimbetka से प्राप्त होने वाली चित्रों में अधिकतर किस प्रकार के रंग होते हैं? तो आंसर हो जाएगा लाल रंग या फिर गेरू रंग भी बोल सकते हैं। Next question, question number sixteen, किस प्रागैतिहासिक क्षेत्र में हाथी का अंकन अधिक है? तो आंसर हो जाएगा आदमगढ़ क्षेत्र में। Next question, question number seventeen, प्रागैतिहासिक कला पर लिखी गई prehistoric painting के लेखक कौन है? तो आंसर होगा Brodrick. Next question, question number eighteen, पुस्तक prehistoric इंडिया के लेखक कौन है? तो आंसर हो जाएगा पिगार्ड। यहाँ पे आप एक चीज़ देख सकते हैं कि सेवनटीन जो क्वेश्चन है इसमें prehistoric painting के बारे में पूछा जा रहा है, जिसके लेखक ब्राड्रिक है, painting बोला जा रहा है। वहीं prehistoric इंडिया के लेखक पूछा जाए तो आपको बोलना है Piggott, Piggott. Next question, question number nineteen, प्रागैतिहासिक मानव रंगों में क्या मिलाते थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पशुओं की चर्बी। Next question, question number twenty, Kakban को कैमूर पर्वत से क्या प्राप्त हुआ? तो आंसर हो जाएगा सिलबट्टा। Next question, question number twenty one, दक्षिण भारत में सर्वप्रथम मानव अस्थियां कहाँ से प्राप्त हुई है? तो आंसर होगा Bellary. Next question, question number twenty two, विश्व में सर्वाधिक प्राचीन ऐतिहासिक चित्र कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो आंसर होगा आपका अल्तामीरा गुफा से। Next question, question number twenty three, अल्तामीरा गुफा की खोज कब और किसने की? तो आंसर होगा 1879 में मारिया सांतुओला ने, जो कि महज एक 12 वर्ष की लड़की थी। Next question, question number 24, Altamira गुफा कहाँ स्थित है? तो स्पेन में। Next question, question number 25, Bharat में प्रागैतिहासिक चित्र किस पर बने हैं? तो आंसर होगा आपका शिलाओं पर या फिर चट्टानों पर। Next question, question number 26, archaeology and prehistoric annals of Scotland पुस्तक किसकी है? तो आंसर होगा डेनियल विल्सन। डेनियल विल्सन की यह है पुस्तक। Next question, question number 27, पूर्व पाषाण काल के मानव को किस नाम से पुकारा जाता था? तो आंसर होगा आपका क्वार्टिजाइट। क्वार्टिजाइट जो मैं बता दूं यहाँ पे एक प्रकार का नुकीला पत्थर को कहते हैं। नुकीला पत्थर होता है अथा प्रागैतिहासिक टाइम पे, जो कि उसका नाम था क्वार्टिजाइट, ठीक है। और इसी पत्थर का यूज़ करके वो लोग औजार बनाते थे और शिकार करते थे, जानवरों को मारते थे और फिर उसे आहार बनाते थे, मतलब उसे भोजन के रूप में प्रयोग करते थे। तो क्वार्टिजाइट जो है एक प्रकार का नोकीला पत्थर है। Next question, question number 28, प्रागैतिहासिक काल में कलात्मक मृदभांडों का प्रयोग कब से माना जाता है? तो आपका आंसर होगा नवपाषाण काल से। यहाँ पे बता दो मृदभांड का मतलब होता है मिट्टी के बर्तन, ठीक है। तो कलात्मक जो डिज़ाइन किया हुआ जो मिट्टी के बर्तन है उसका प्रयोग कब से माना जाता है? तो नवपाषाण काल से। Next question, question number 29, नवपाषाण काल के सर्वाधिक अवशेष कहाँ पाए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा वेल्लारी, ठीक है। तो ये आपका हो गया 29 क्वेश्चन जो कि इस वीडियो में है, और इसका एक प्रीवियस वीडियो जो कि प्रागैतिहासिक में जैसा कि मैंने कहा आप लोग को पढ़ा रखा है, क्लास 52 के वीडियोस देखिएगा, मेरी क्लास 52, ठीक है, उसके वीडियोस देखिएगा तो उसमें आपको इस चैप्टर से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे ईजिली। तो आराम से आप सर्च कर सकते हैं messy paper by K S class 52 videos, तो आपको मिल जाएंगे ईजिली। तो चलिए, आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा और कौन सा क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आया आप वो भी कमेंट सेक्शन के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं। और ज़्यादा कुछ पूछना हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम की जो आईडी है मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड है मेसी अंडरस्कोर पेपर्स के नाम से। तो चलिए, आई होप वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं गाइस तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखें। नमस्ते and thank you for watching.